हाँ हेलो एवरीवन, पिछली क्लास में हमने बात की थी क्या फ्रीडल क्राफ्ट अल्काइलेशन की और फ्रीडल क्राफ्ट असाइलेशन की। आज की वीडियो में बात करेंगे हम effect of substituent on di substitution of benzene कि हमारे पास एक ग्रुप प्रेजेंट होगा। पहले तो अब तक हमने बात की जो बेंजीनिक थी उस पर सिंपल सिंपल बेंजीनिक थी, उस पर कोई ग्रुप प्रेजेंट नहीं था, उस पर इलेक्ट्रोफाइल आके जुड़ रहा था। लेकिन अब जो बेंजीनिक होगा उस पर कोई ना कोई ग्रुप प्रेजेंट होगा, उसके रेस्पेक्ट में जो हमारे पास इलेक्ट्रोफाइल जुड़ेगा वो ortho पे जुड़ेगा या पैरा पे जुड़ेगा या meta पे जुड़ेगा। देखो भाई हमारे पास इलेक्ट्रोफाइल है, मैंने ortho पे जोड़ के दिखा रखा है, meta पे और क्या पैरा पे। तो जो इलेक्ट्रोफाइल जुड़ेगा ortho para meta इन तीनों पोजीशन में से एक पे जुड़ेगा, in in the influence of जो प्रेजेंट ग्रुप है जी। ठीक है भाई, कि जो जी ग्रुप प्रेजेंट है उसके इन्फ्लुएंस से जो इलेक्ट्रोफाइल आके जुड़ेगा वो ortho पे जुड़ सकता है, meta पे जुड़ सकता है या पैरा पे जुड़ सकता है, वो चेक करेंगे हम। ठीक है भाई, देखो मैंने जनरली दो एग्जांपल ले रखे हैं, टोलुइन का नाइट्रेशन कर रखा है तो हमारे पास जो क्या बन रहा है, जो ortho प्रोडक्ट बन रहा है वो क्या बन रहा है 52.5%, para product कितना बना है 44% और हमारे पास meta प्रोडक्ट कितना बन रहा है 3.5%। ठीक है भाई, तो इसमें जो मेजर बन रहा है, मेजर कौन सा बन रहा है जी, ortho प्रोडक्ट। अगर मैं बेंजोइक एसिड का नाइट्रेशन करता हूँ तो हमारे पास जो meta प्रोडक्ट है वो क्या 75.5% बन रहा है, ortho प्रोडक्ट 90.6% बन रहा है और हमारे पास para प्रोडक्ट क्या बन रहा है 4.9%। तो जो इसमें मेजर बन रहा है वो कौन सा बन रहा है, ठीक है भाई। देखो भाई दोनों में हो, हो रहा है नाइट्रेशन, लेकिन जब हमारे पास जब मैं टोलुइन का नाइट्रेशन करता हूँ तो ortho प्रोडक्ट मेजर बनता है, बेंजोइक एसिड में कौन सा बनता है meta. नाइट्रेशन कर रहे हैं बेंजीन रिंग पे, लेकिन किसकी इन्फ्लुएंस से देख प्रोडक्ट चेंज हो रहा है, किसकी इन्फ्लुएंस से, इस सी एच थ्री की प्रेजेंस से और क्या इस एसिड की प्रेजेंस से। ठीक है भाई, इसको ही डिस्कस करेंगे हम। तो स्टार्ट करते हैं effect of substituent on orientation, that is क्या डायरेक्टिव इन्फ्लुएंस। देखो भाई पहले मैंने लिख रखा है ortho para directing groups, ये याद रखने हैं, इनको बताऊंगा क्या काम आता है और कैसे काम करते हैं। और मैंने लिख रखा है meta डायरेक्टिंग ग्रुप्स। तो आर क्या है मेरे पास, एल्काइल ग्रुप है, अल्काइल में क्या सी एच थ्री हो सकता है, C S two C S three हो सकता है, सी सिक्स एच फाइव है, ओ एच है, एस एच है, ओ आर है, एन एच टू है, एन एच आर है, एन आर टू है, N H C double bond O R है, O C double bond O R है। ठीक है भाई, ये तो हमारे पास है ortho para directing groups. Meta directing क्या है, एन ओ टू है, एस ओ थ्री एच है, सी एन है, C double bond O H है, एल डी आई है that is ketone, carboxylic acid और क्या एस्टर। तो जो हमारे पास ये सारे ग्रुप हैं ये क्या है meta डायरेक्टिंग, जो ऊपर वाले क्या है ortho para डायरेक्टिंग। ठीक है भाई, इसमें अभी और आएंगे fluorine, chlorine, bromine, iodine, meta directing. ठीक है भाई, तो अब बात करते हैं क्या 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 इफेक्ट है सब्स्टिट्यूएंट के और उनकी क्या रिएक्टिविटी है। ठीक है भाई, तो मैंने हेडिंग डाला कि effect of substituent on reactivity, कि रिएक्टिविटी पे सब्स्टिट्यूएंट का क्या इफेक्ट है। तो मैंने दो पॉइंट डाल रखे हैं। देखो भाई इसमें पहले पॉइंट पढ़ता हूँ, मैंने लिख रखा है इसमें if you mono substituted benzene undergo further, ये कह रहा है कि अगर मेरे पास कोई मोनो सब्स्टिट्यूटेड बेंजीन है undergoes further electrophilic substitution reaction at fast rate than benzene, ये कह रखा है अगर मेरे पास कोई भी मोनो सब्स्टिट्यूटेड बेंजीन है, बेंजीन रिंग पे कोई भी एक सब्स्टिट्यूएंट जुड़ा हुआ है और वो फास्टर रिएक्शन जाती है किससे, बेंजीन से, then किससे? फास्ट रेट देन किससे? बेंजीन से। The group already attach to ring is called activating group. वो जो ग्रुप जुड़ा होगा उसको क्या बोल दूंगा मैं? एक्टिवेटिंग ग्रुप बोल दूंगा। क्या कहा है पहले पॉइंट में? पहले पॉइंट में ये कहा है अगर मेरे पास कोई भी ग्रुप प्रेजेंट है बेंजीन रिंग पे, उसकी रेट फास्ट है किससे? बेंजीन रिंग से, तो उस ग्रुप को क्या बोल दूंगा मैं? एक्टिवेटिंग ग्रुप। वो क्या करेगा? एक्टिवेट करेगा रिंग को इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन की तरफ। ठीक है भाई। दूसरा देखो, दूसरा लिख रखा है if you monosubstituted benzene undergo further electrophilic substitution reaction at slower rate than benzene. ये कह रखा है अगर मेरे पास कोई भी मोनोसब्स्टिट्यूटेड बेंजीन है, है ना, और वो इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन जाती है स्लोअर रेट से देन बेंजीन से, the group already present on the ring is called क्या? डीएक्टिवेटिंग ग्रुप। जो ग्रुप प्रेजेंट होगा उसको क्या बोल देंगे? डीएक्टिवेटिंग ग्रुप। वो क्या करेगा? डीएक्टिवेट करेगा इलेक्ट्रोफाइल के एडिशन को कहाँ? ऑन बेंजीन। ठीक है भाई। तो हमने यहाँ बात की एक तो एक्टिवेटिंग ग्रुप की और एक क्या? डीएक्टिवेटिंग ग्रुप की। एक्टिवेटिंग ग्रुप क्या होते हैं? जिनकी रेट फास्ट होती है किससे? बेंजीन रिंग से। हाँ भाई, जब दोनों पे इलेक्ट्रोफाइल एडिशन कर रहा हूँ। और डीएक्टिवेटिंग ग्रुप क्या होते हैं? जिनकी स्लोअर रेट होती है किससे? बेंजीन से, when electrophilic addition reaction takes place. ठीक है भाई, तो एक्टिवेटिंग और डीएक्टिवेटिंग की बात करती है। अब मैंने इनकी डाला रखा कौन से एक्टिवेटिंग ग्रुप होते हैं, कौन से डीएक्टिवेटिंग ग्रुप होते हैं। देखो भाई, जो हमारे पास Ortho para directing group थे वो सारे क्या हैं? एक्टिवेटिंग ग्रुप है। तो मैंने लिख दिया Ortho para directing वाले क्या हैं? एक्टिवेटिंग, Ortho para directing. ठीक है, और जो meta के हैं वो क्या है? डीएक्टिवेटिंग। देखो भाई यहाँ क्लोरीन आ गया, ब्रोमीन आ गया, आयोडीन आ गया, फ्लोरीन भी हो सकता है, फ्लोरीन भी हो सकता है, यस हो जाएगा। अब बात करते हैं इनकी एक्सप्लेनेशन की कि जो हमारे पास Ortho para directive हैं वही क्यों हुए एक्टिवेटिंग ग्रुप, और जो हमारे पास meta डायरेक्टिव है वही क्यों हुए डीएक्टिवेटिंग ग्रुप। तो पहले मैंने हेडिंग डाला की है ortho para directing group with plus I और प्लस are. आप लोगों को पता है अगर हमारे पास रेजोनेंस हो रहा है, देखो भाई अगर मैं जनरली बात करता हूँ पहले प्लस आई की, प्लस आई, प्लस आई का मतलब क्या है? प्लस आई का मतलब है इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग इंडक्टिव इफेक्ट, यही है। हाँ भाई, तो प्लस आई लगेगा तो इलेक्ट्रॉन को रिलीज करेगा, इलेक्ट्रॉन रिलीज करेगा तो इलेक्ट्रॉन रिलीज करेगा, मान लीजिए सी एच थ्री मान लीजिए इलेक्ट्रॉन रिलीज कर रहा है तो ये पाई बॉन्ड डिस्प्लेस कहाँ होगा? Ortho पे, Ortho में नेगेटिव आएगा, फिर ये यहाँ पाई बॉन्ड आएगा तो यहाँ पैरा पे नेगेटिव आएगा, फिर रेजोनेंस होगा तो फिर क्या Ortho पे। तो जो इस सी एच थ्री के प्लस आई के लगने के बाद, सी एच थ्री के प्लस आई के लगने के बाद जो हमारे पास नेगेटिव चार्ज आ रहा है वो Ortho para पे आ रहा है, तो उसको बोल देंगे Ortho para directing groups. क्यों? देखो भाई अब यहाँ नेगेटिव है तो इसमें जुड़ कौन सकता है? इलेक्ट्रोफाइल। इलेक्ट्रोफाइल चार्ज कैसा होता है? पॉजिटिव, तो इलेक्ट्रोफाइल का एडिशन हो सकता है। तो जो हमारे पास प्लस आई के कारण जो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ रही है वो कहाँ बढ़ रही है? Ortho और पैरा पोजीशन में बढ़ रही है। ठीक है भाई, जिससे इजिली इलेक्ट्रोफाइल जुड़ सकता है कहाँ? Ortho और पैरा पोजीशन में जाके जुड़ सकता है। लेकिन अब देखो एक रीजन और है उसका, देखो भाई यहाँ Ortho अटैक हुआ, Ortho पे जुड़ा जाके, तो हमें देखो यहाँ ये स्ट्रक्चर सबसे मोस्ट स्टेबलाइज है। तो यहाँ पॉजिटिव, एक तो क्या रेजोनेंस से स्टेबलाइज है और एक क्या सी एच थ्री से स्टेबलाइज है, हाइपर कॉन्जुगेशन से। अल्फा हाइड्रोजन कितनी है? तीन है। ठीक है भाई, देखो फिर रेजोनेंस होगा, और फिर क्या होगा, रेजोनेंस होगा। तो जो हमारे पास पॉजिटिव चार्ज आ रहा है, हमने पहले भी पढ़ाया रेनियम आयन मैकेनिज्म में, ortho पोजीशन पे जो इलेक्ट्रोफाइल जुड़ा है पैरा पे इलेक्ट्रोफाइल के रेस्पेक्ट में, और फिर क्या ortho, ठीक है। अब आप मान लें, देखो भाई, अब आप लोग पूछ सकते हो कि सबसे ज़्यादा मोर स्टेबलाइज क्यों है, क्योंकि जो देखो एक तो जो पॉजिटिव चार्ज स्टेबलाइज हो रहा है रेजोनेंस से, और एक स्टेबलाइज हो रहा है प्लस आई से और प्लस एच से, इसका क्या लग सकता है, प्लस एच भी और क्या प्लस आई भी, ठीक है। तो ये स्टेबलाइज किससे हो रहा है, रेजोनेंस से भी, प्लस एच से भी, प्लस आई से भी, क्योंकि मुझे पता है कार्बोकैटायन के रेस्पेक्ट में अल्फा हाइड्रोजन स्टेबलाइज है, कार्बोकैटायन के रेस्पेक्ट में क्या एल्काइल ग्रुप स्टेबलाइज है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन रिलीज करेंगे, इलेक्ट्रॉन रिलीज करेंगे तो डिस्पर्स करेंगे पॉजिटिव चार्ज को, अगर पॉजिटिव चार्ज डिस्पर्स हो रहा है तो इसकी स्टेबिलिटी बढ़ जाएगी, इसकी क्या पोटेंशियल एनर्जी घट जाएगी, ठीक है भाई। अगर मैं पैरा की बात करूं तो पैरा भी ऐसा ही होगा, पैरा पे जोड़ दिया, इलेक्ट्रॉन छोड़े, ये यहाँ, ये यहाँ, नेगेटिव यहाँ जुड़ा, तो इसके रेस्पेक्ट में ये पाई बॉन्ड डिस्प्लेस कहाँ हुआ, यहाँ, यहाँ हुआ, तो अब यहाँ इलेक्ट्रोफाइल जुड़ेगा तो यहाँ पॉजिटिव चार्ज, ortho पे पॉजिटिव चार्ज देख लो भाई, ठीक है। हाँ भाई, अब देखो ये पाई बॉन्ड कहाँ है, यहाँ, तो पॉजिटिव चार्ज यहाँ है ना, तो ये मोर स्टेबल स्ट्रक्चर है। क्यों है, देखो भाई, एक तो रेजोनेंस स्टेबलाइज और एक क्या प्लस एच से और क्या प्लस आई से स्टेबलाइज, ठीक है। सी एच थ्री पे, सी एच थ्री से अगले कार्बन क्या है, पॉजिटिव चार्ज है, तो ये पॉजिटिव चार्ज को डिस्पर्स करेंगे, डिस्पर्स करेंगे स्टेबिलिटी को क्या कर देंगे, बढ़ा देंगे। और ये क्या एक ortho पे, पैरा पे, पैरा पे होगा ना इलेक्ट्रोफाइल के रेस्पेक्ट में, और ये क्या ortho पे, ठीक है। अब देखो भाई, अगर मैं meta की बात करता हूँ, meta पे जोड़ता हूँ तो मेरे पास ये पाई बॉन्ड कहाँ डिस्प्लेस होगा, ऊपर की तरफ, तो इलेक्ट्रोफाइल यहाँ, पॉजिटिव चार्ज यहाँ, ठीक है भाई। रेजोनेंस हो गया, ये पाई बॉन्ड होगा तो यहाँ पॉजिटिव चार्ज आएगा, ये पाई बॉन्ड आएंगे। देखो भाई, इस सी एच थ्री के अगले कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज आ रहा है ना, तो ये सिर्फ रेजोनेंस से स्टेबलाइज है। अगर रेजोनेंस से स्टेबलाइज है तो इन दोनों से तो कम ही स्टेबलाइज है ना, हाँ भाई, इन दोनों से कम स्टेबलाइज है तो ये दोनों प्रोडक्ट तो बनेंगे, ये प्रोडक्ट नहीं बनेगा, ठीक है भाई। तो जो मेरे पास क्या लिखा मैंने, ortho para directing groups with respect to plus I और क्या प्लस are, तो मैंने यहाँ बात की अल्काइल ग्रुप की, अल्काइल ग्रुप को क्या लगता है, प्लस आई भी लगता है और हाइपर कॉन्जुगेशन भी लगता है, ठीक है भाई। तो अगर मेरे पास अल्काइल ग्रुप है और वो इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप है तो वो कहाँ जोड़ेगा प्रोडक्ट को, ortho और पैरा पे इलेक्ट्रोफाइल, ठीक है भाई। आगे देखो, अब बात करता हूँ रेजोनेंस की, किसकी, रेजोनेंस की। मुझे पता है एन एच टू का क्या लगता है, प्लस आर, एन एच टू का क्या लगेगा, प्लस आर. तो अगर ये लोन पेयर यहाँ आए, ये लोन पेयर यहाँ आए, तो ये नेगेटिव चार्ज कहाँ आएगा, यहाँ आएगा, यहाँ आएगा और यहाँ आएगा, ठीक है। अब देखो, अब मुझे पता है इलेक्ट्रोफाइल यहाँ जुड़ सकता है, यहाँ जुड़ सकता है, यहाँ जुड़ सकता है। देखो भाई, हमारे पास ortho अटैक हुआ, ortho पे इलेक्ट्रोफाइल जुड़ा, तो पॉजिटिव चार्ज कहाँ है, यहाँ है। ये लोन पेयर से डिस्पर्स करेगा पॉजिटिव चार्ज को, स्टेबलाइज करेगा, स्टेबलाइज करेगा, डिस्पर्स हो रहा है पॉजिटिव चार्ज, तो इसकी स्टेबिलिटी क्या हो रही है, बढ़ रही है, ठीक है भाई। तो ortho अटैक इजीली हो सकता है। देखो भाई, फिर रेजोनेंस होगा, ये तो इलेक्ट्रोफाइल के रिस्पेक्ट में ortho पोजीशन पे पॉजिटिव चार्ज, ये क्या पैरा पे पॉजिटिव चार्ज, और ये क्या ortho पे पॉजिटिव चार्ज, रेजोनेंस होगा। देखो भाई कैसे हुआ देख लो। अभी ये पाई बॉन्ड कहाँ जाएंगे, यहाँ, यहाँ पॉजिटिव चार्ज आएगा, ये पाई बॉन्ड कहाँ जाएंगे, यहाँ, तो यहाँ पॉजिटिव चार्ज आएगा, ठीक है। ऐसे देखो, मैं अगर पैरा की बात करूँ, पैरा देखो मुझे पता है पैरा भी जुड़ा, तो अब क्या हो सकता है, ये पाई बॉन्ड कहाँ है, यहाँ है, तो पॉजिटिव चार्ज यहाँ आ रहा है। देखो लोन पेयर से स्टेबलाइज या डिस्पर्स कर रहा है चार्ज को, और लोन पेयर से स्टेबलाइज या डिस्पर्स कर रहा है चार्ज को, तो इसकी स्टेबिलिटी बढ़ जाएगी। हाँ भाई, तो ये भी क्या कर अटैक कर सकता है पैरा इजिली। और हमारे पास अगर ये, ये तो इलेक्ट्रोफाइल के रेस्पेक्ट में क्या ortho, ये इलेक्ट्रोफाइल के रेस्पेक्ट में क्या पैरा, और इलेक्ट्रोफाइल के रेस्पेक्ट में क्या ortho. ये तो पहले भी पढ़ा है, आर्एनएमाइन मैकेनिज्म में पढ़ा, सब में पढ़ा है ये तो रेजोनेंस होना। अब बात करते हैं meta की। meta में देखो, जब मेरे पास meta में अटैक होगा तो इलेक्ट्रोफाइल यहाँ जुड़ेगा, पॉजिटिव चार्ज इसके रिस्पेक्ट में आएगा। हाँ भाई, फिर ये पाई बॉन्ड यहाँ है तो पॉजिटिव चार्ज यहाँ, और ये पाई बॉन्ड यहाँ है तो पॉजिटिव चार्ज यहाँ। देखो भाई, जो एन एच टू के लोन पेयर है, नाइट्रोजन के लोन पेयर है, उससे स्टेबलाइज हो रहा है, उससे स्टेबलाइज नहीं हो रहा है। अगर स्टेबलाइज नहीं हो रहा है तो इसकी स्टेबिलिटी बढ़ेगी नहीं, तो इसकी पोटेंशियल एनर्जी भी क्या हो जाएगी, ज़्यादा हो जाएगी। देखो भाई, जो हमारे पास ortho अटैक और para अटैक है, उन दोनों में तो लोन पेयर से पॉजिटिव चार्ज स्टेबलाइज हो रहा है, तो डिस्पर्स हो रहा है तो स्टेबिलिटी बढ़ रही है, लेकिन meta अटैक में नहीं हो रहा है। तो जब भी हम बात करेंगे हमारे पास प्लस are की या प्लस आई की, तो ध्यान रखना वो दोनों क्या होंगे, ortho और para डायरेक्टिव होंगे। ठीक है भाई, आज की वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे क्या ortho para ratio की। ठीक है भाई, तो आज की वीडियो में इतना ही, पढ़ते रहें, thank you.